आज मैं आपको दिखाने वाला हूं चार अलग अलग कंपनी के प्लान्स का कंपैरिजन, जिसमें पहला प्लान है lic का जीवन उमंग, प्लान नंबर इसका 945 है और दूसरा प्लान है एचडीएफसी का संचय प्लस, तीसरा प्लान है टाटा का AIA Fortune guarantee plus और चौथा है max life swag plan. इन चारों प्लान्स में आपके लिए कौन सा है बेस्ट, इस वीडियो में मैं आपको इन चारों प्लानों के एग्जाम्पल के साथ डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं। इस वीडियो को देखने के बाद आप ये डिसीजन ले पाएंगे किस कंपनी के किस प्लान के साथ आपको जाना है। यहां पर हम इन चारों प्लान को समझने के लिए ये मानकर चलते हैं कि उम्र 30 साल है और सालाना प्रीमियम 1 लाख रुपए है। सबसे पहले हम इन सभी प्लान्स का सम एश्योर्ड जानते हैं कि अगर हम 1 लाख रुपए का प्रीमियम देते हैं तो इन चारों प्लान्स में सम एश्योर्ड कितना होगा और इन चारों ही प्लान्स में सम एश्योर्ड अलग अलग होने वाला है। अगर हम lic Jeevan Umang की बात करें तो यहाँ पर सम एश्योर्ड है 13 लाख, HDFC Sanchay plus में है बारह लाख पचास हजार रुपए और Tata Fortune guarantee plus में भी बारह लाख पचास हजार रुपए सम एश्योर्ड है। Max life swag plan में 11 लाख का सम एश्योर्ड है। अब बात आती है पीपीटी की, मतलब आपको इन चारों प्लान्स में कितने कितने समय तक प्रीमियम देना है वो भी अलग अलग है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। जीवन उमंग में आपको 15 साल प्रीमियम देना है, एचडीएफसी में 10 साल देना है, टाटा में आपको 12 साल देना है और मैक्स लाइफ में भी आपको 12 साल प्रीमियम देना है। देखो दोस्तों, आपको ये तो पता चल गया कि आपको 1 लाख रुपए प्रीमियम देना है हर साल और ये भी पता चल गया कि कितने कितने साल तक आपको इन प्लान्स में देना है। तो अब आप ये जान लीजिए कि आपका टोटल प्रीमियम पेड कितना हुआ, मतलब आपकी जेब से पूरे टोटल प्रीमियम टर्म में आपने कितना जमा करा। lic में 15 लाख आपका जमा हुआ, एचडीएफसी में 10 लाख और टाटा में 12 लाख और मैक्स लाइफ में भी आपका 12 लाख रुपए प्रीमियम जमा हुआ टोटल। अब ये देखिए कि आपको इन चारों प्लान्स में कितना कितना रिटर्न मिलेगा और कब तक मिलेगा। सबसे पहले प्लान की बात करें, मतलब lic Jeevan Umang की बात करें तो यहाँ पर आपको 16वें साल से एक लाख चार हजार रुपए मिलने शुरू हो जाएंगे, जो कि आपको मिलेंगे 70 साल तक। मतलब आप टोटल 45 साल तक इसके अंदर इनकम बेनिफिट लेंगे। HDFC Sanchay plus की बात करें तो यहाँ पर आपको एक लाख चार हजार सात सौ पचास रुपए मिलेंगे 12वें साल से 36 साल तक, मतलब आपको इस प्लान में 25 साल पैसा मिलेगा। टाटा फॉर्च्यून प्लस में एक लाख इकतालीस हजार सात सौ पचास रुपए चौदहवें साल से मिलने शुरू हो जाएंगे और ये मिलेंगे आपको 38 साल तक। मतलब ये हुआ कि इस प्लान में भी आपको टोटल 25 साल तक पैसा मिलेगा। अब max life swag plan में देखें तो यहाँ पर आपको एक लाख चौरानवे हजार सात सौ छब्बीस रुपए मिलेंगे 19वें साल से 43 साल तक। इस प्लान में देखें तो आपको टोटल 25 साल पैसा मिलेगा। अब आप यहाँ पर ये देखिए कि सबसे ज्यादा साल कौन सा प्लान आपको इनकम बेनिफिट दे रहा है। यहाँ पर सबसे ज्यादा lic का जीवन उमंग दे रहा है जो कि 70 साल दे रहा है और बाकी प्लान्स में आपको केवल 25 साल तक ही पैसा मिल रहा है। तो इनकम बेनिफिट्स के मामले में सबसे आगे हुआ lic का जीवन उमंग। दोस्तों कमेंट करके ये जरूर बताना कि आप कहां से, किस शहर से हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं और हमें इतना प्यार दे रहे हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कि इन चारों प्लान्स में आपको कितनी कितनी मैच्योरिटी मिलेगी। lic के जीवन उमंग प्लान में आपको मैच्योरिटी मिलेगी 1.1 करोड़ की, वो भी 70वें साल पर। HDFC Sanchay plus की बात करें तो यहाँ पर मैच्योरिटी मिलेगी केवल 10 लाख रुपए 36वें साल पर। टाटा फॉर्च्यून में 12 लाख की मैच्योरिटी 38वें साल पर और मैक्स लाइफ में भी 12 लाख की मैच्योरिटी 43वें साल पर। अब दोस्तों आप मैच्योरिटी के मामले में भी ये देखिए कि सबसे ज्यादा कौन सी कंपनी का कौन सा प्लान मैच्योरिटी दे रहा है। यहाँ पर भी lic का जीवन उमंग सबसे ज्यादा मैच्योरिटी दे रहा है। बाकी सभी प्लान्स की मैच्योरिटी आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं। इन चारों प्लान्स में रिस्क कवर भी आपको मिलता है। lic के जीवन उमंग प्लान में आपको 70 साल तक इंक्रीजिंग रिस्क कवर मिलेगा, मतलब डे फर्स्ट से जो आपका रिस्क कवर होगा वो हर साल बढ़ता ही रहेगा, जो कि होगा sum assured plus bonus. HDFC Sanchay plus में आपको 11 साल तक रिस्क कवर मिलता है, जो कि सिर्फ सम एश्योर्ड है। टाटा फॉर्च्यून में आपको 13 साल तक का कवर मिलता है, वहां पर भी केवल सम एश्योर्ड है, जो कि उतना ही रहेगा। और max life swag plan की बात करें तो यहां पर आपको 42 इयर्स तक मिल जाता है रिस्क कवर, लेकिन यहां पर भी केवल सम एश्योर्ड ही मिलता है आपको। दोस्तों अब मैं आपको यहां पर तीन सिनारियो बताता हूं जिसमें आपको यह पता चलेगा कि अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ 10 साल बाद हो गई तो नॉमिनी को क्या मिलेगा, और अगर 25 साल बाद डेथ हो गई तब नॉमिनी को क्या मिलेगा, और 85 साल की उम्र में डेथ हो गई तब नॉमिनी को क्या मिलेगा। ये तीनों सिनारियो मैं आपको दिखाने वाला हूं। सबसे पहले ये जानते हैं कि अगर पॉलिसी लेने के 10 साल बाद पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तब नॉमिनी को क्या मिलेगा इन चारों प्लान्स में। देखो दोस्तों, इन चारों प्लान्स में आपका प्रीमियम था 1 लाख रुपए सालाना और आपने 10 साल तक जमा किया तो उस हिसाब से आपका टोटल चारों ही प्लान्स में 10 लाख रुपए जमा हो गए। अब LIC Jeevan Umang plan में आपको डेथ पर मिलेगा लगभग 21 लाख रुपए, जिसमें आपका इंक्लूड होगा सम एश्योर्ड प्लस बोनस। यहाँ पर यह देखिए कि आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट केवल 10 लाख रुपए था और आपके नॉमिनी को मिल रहा है 21 लाख रुपए। HDFC में आप देख सकते हैं कि सिर्फ 12.5 लाख रुपए मिल रहे हैं, सिर्फ 2.5 लाख रुपए एक्स्ट्रा, जो कि सिर्फ आपका सम एश्योर्ड ही है। सेम ऐसे ही टाटा में भी आपको सिर्फ सम एश्योर्ड ही मिल रहा है, तेरह पॉइंट टू लाख का। मैक्स लाइफ में भी आपको सिर्फ सम एश्योर्ड मिलता है, मतलब डेथ के केस में आपको 11 लाख रुपए मिलेंगे, जबकि आपकी इन्वेस्टमेंट 10 लाख रुपए थी, सिर्फ 1 लाख रुपए एक्स्ट्रा मिल रहा है यहाँ पर। यहाँ पर सबसे ज्यादा रिटर्न अब आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कौन सी कंपनी के किस प्लान ने दिया है। दोस्तों ये बेनिफिट 10 साल बाद अगर डेथ हो जाती है तब के बेनिफिट्स थे, लेकिन अगर 25 साल बाद पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाए तब उस केस में नॉमिनी को क्या मिलेगा, अब वो देखिए। जीवन उमंग में इस उम्र तक आपको 10,40,000 रुपए मिल चुके हैं और डेथ क्लेम का अमाउंट होगा 35 लाख। अगर आप इसे 15 साल के सेटलमेंट ऑप्शन में लेते हैं तो आपको यही 35 लाख की जगह 48 लाख रुपए मिल जाएंगे। अब देखा जाए तो टोटल जो आपको मिल गया वो होगा अट्ठावन लाख चालीस हजार रुपए। HDFC Sanchay Plus में आपको जब तक चौदह लाख छियासठ हजार रुपए मिल चुके होंगे और डेथ पर मिलेगा इक्कीस लाख चालीस हजार रुपए, वो भी 11 साल में। टोटल इस प्लान में आपको मिलेगा छत्तीस लाख छह हजार रुपए। टाटा में आपको जब तक 17 लाख रुपए मिल चुके होंगे और डेथ पर मिलेगा इकतीस लाख चौरासी हजार रुपए, ये आपको 13 साल में मिलेंगे और टोटल आपको इस प्लान में मिलेगा अड़तालीस लाख पचासी हजार रुपए। ठीक ऐसे ही मैक्स में आपको जब तक पंद्रह लाख सत्तावन हजार रुपए मिल चुके होंगे और डेथ पर छब्बीस लाख सात हजार रुपए मिल जाएंगे, ये आपको लमसम मिलेगा। यहाँ टोटल हो गया बयालीस लाख सत्ताईस हजार रुपए। अब इस सिनारियो में भी आप ये देखिए कि सबसे ज्यादा अमाउंट कहाँ मिल रहा है, कौन से प्लान में मिल रहा है। दोस्तों आप देखते हैं तीसरा सिनारियो, अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ पिचासी साल की उम्र में हो जाती है तब आपके नॉमिनी को क्या मिलेगा। Lic Jeevan Umang में एक लाख चार हजार रुपए हर साल एज 45 से 85 साल तक मिले और डेथ पर 1 करोड़ रुपए मिलेगा। एचडीएफसी में एक लाख चार हजार सात सौ पचास रुपए मिले हर साल 41 साल की एज से 66 साल तक और डेथ के केस में कुछ भी नहीं मिलेगा, यहाँ पर एकदम नील है। टाटा में भी एक लाख इकतालीस हजार सात सौ पचास रुपए तैंतालीस साल की एज से अड़सठ साल की एज तक मिले और डेथ पर यहाँ भी कुछ नहीं मिलेगा। ठीक ऐसे ही मैक्स में भी एक लाख चौरानवे हजार सात सौ छब्बीस रुपए अड़तालीस साल की उम्र से तिहत्तर साल की उम्र तक मिले और डेथ पर कुछ भी नहीं। अब कमेंट करके आप मुझे ये बताइए कि कौन सी कंपनी का कौन सा प्लान बेस्ट है। इन सब के अलावा मैं आपको इन चारों प्लान्स के कुछ एडिशनल पॉइंट्स भी बता देता हूं जिससे आपको डिसीजन लेने में और आसानी हो जाएगी। HDFC Sanchay Plus और Tata Fortune Guarantee Plus में कोई भी लोन की सुविधा नहीं है। आफ्टर पीपीटी मतलब प्रीमियम देना जैसे ही बंद हुआ आपका लोन नहीं मिलेगा इस प्लान में। HDFC Sanchay Plus और टाटा फॉर्च्यून में कोई भी सरेंडर का ऑप्शन भी नहीं है after premium paying term.
HDFC Sanchay plus और टाटा फॉर्च्यून में कोई रिस्क कवर भी नहीं है आफ्टर पीपीटी। सिर्फ एक लौता प्लान lic का जीवन उमंग एक ऐसा है जिसमें आपको लोन सरेंडर ऑप्शन और रिस्क कवर 100 साल की एज तक है। दोस्तों lic Jeevan Umang आपको प्रोवाइड करता है whole life increasing risk cover. Day one से आपका 100 साल तक रिस्क कवर इंक्रीज ही होता रहेगा। और एडवांसमेंट मेडिकल साइंस की वजह से जो आज एवरेज एज है वो फ्यूचर में बढ़ेगी। So people have to plan for longevity risk also. दोस्तों जीवन उमंग में दोनों टाइप के रिस्क कवर होते हैं। कंपैरिजन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको आगे आने वाली comparison video मिल सके। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नए प्लान के कंपैरिजन के साथ। वीडियो को यहां तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।